नमस्कार, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल jai_hind पर। आज जो हमारा विषय है वो है Bihar. आज हम Bihar से रिलेटेड कुछ बातें करेंगे और जो टॉपिक हमने रखा है वो है Bihar सफ़र अर्श से फर्श तक का। जैसा कि हम जानते हैं कि Bihar का प्राचीनतम इतिहास काफ़ी गौरवशाली रहा है। अगर हम Bihar की बात करें तो हमें पता है कि मगध में ही Bharat के पहले साम्राज्य मौर्य साम्राज्य का उदय हुआ था, जिसके सबसे प्रतापी राजा का नाम चंद्रगुप्त मौर्य था। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य साम्राज्य के सबसे शक्तिशाली राजा थे और उन्होंने मगध के विकास के लिए बहुत सारा कार्य भी किया था। ऐसा कहा जाता है कि उस समय मगध की जो सीमाएं थी वो दक्षिण एशिया तक को लगती थी। तो फिर आखिर ऐसे Bihar को क्या हुआ कि जो आज इतना पिछड़ा हुआ है? जिस Bihar में सम्राट अशोक जैसे राजा हुए, उस Bihar की ऐसी स्थिति कैसे हो गई? Bihar की पावन धरती पर आकर ही महात्मा बुद्ध को भी ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। तो आखिर ऐसे Bihar को आखिर नज़र किसकी लगी? किन लोगों के कारण Bihar की आज ये स्थिति है? आज़ादी के बाद से ही Bihar एक पिछड़ा राज्य का टैग लिए हुए घूम रहा है। सरकारें आती रही जाती रही, लेकिन जो Bihar की स्थिति है उसमें किसी तरह का कोई भी परिवर्तन नहीं आया। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि उन्नीस सौ इक्यानवे के जनगणना के अनुसार Bihar की 48% आबादी निर्धन रेखा से नीचे अपना जीवन यापन कर रही थी। वो Bihar जहाँ पे दुनिया का सबसे पुराना यूनिवर्सिटी नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी, उस Bihar में सिर्फ तिरसठ दशमलव आठ प्रतिशत लोग ही साक्षर है। वहीं पे अगर हम बात करें पुरुषों की तो पुरुषों की तिहत्तर दशमलव उनतालीस प्रतिशत आबादी पढ़ी लिखी है, जबकि अगर हम बात महिलाओं की करें तो सिर्फ तिरपन दशमलव तैंतीस प्रतिशत ही महिलाएं पढ़ी लिखी है। यानी आप ऐसा भी कह सकते हैं कि Bihar की आधी आबादी जो महिलाओं की है वो आज की डेट में निरक्षर है। अगर हम Bihar की जनसंख्या की बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार Bihar की जनसंख्या लगभग 10 करोड़ थी। जनसंख्या के हिसाब से हमारा रा-, राज्य Bihar जो है वो Bharat में तीसरे स्थान पर है, जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से 12वें स्थान पर है। वहीं पे अगर Bihar में उद्योग धंधों की बात करें तो वह कहीं पे नहीं है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि इतने बड़े राज्य में उद्योग धंधों के नाम पर कुछ कोई बड़ा चीज़ नहीं है। कुछ चीनी मिलें थी भी तो वो पूरी तरीके से बंद हो चुकी है या सुचारू रूप से अब काम नहीं कर रही है। यानी उद्योग धंधों के नाम पर किसी भी सरकार को किसी भी प्रकार की कोई सफलता नहीं मिली। या आप ऐसा भी बोल सकते हैं कि इनके तरफ से कभी भी कोई ईमानदारी पूर्वक कोई कोशिश नहीं की गई। के पिछड़े होने का दो कारण तो हमने बता दिया। पहला कारण है साक्षरता दर में कमी और दूसरा है Bihar में उद्योग धंधों का ना होना। और तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है वो है यहाँ के नेताओं का भ्रष्टाचार में संलिप्त होना। जैसा कि आपको पता है कि Bihar के ज़्यादातर जो नेता है वो किसी न किसी प्रकार के भ्रष्टाचार में संलिप्त है। जैसा कि हमको पता है कि जो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री थे लालू प्रसाद यादव, वो भी चारा घोटाला केस में जेल जा चुके हैं। lalu_yadav जी से पहले जो Bihar के मुख्यमंत्री थे जिनका नाम जगन्नाथ मिश्रा था, उन पे भी चारा घोटाले के आरोप लगे हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि Bihar का जो सबसे बड़ा रीज़न है जिसके कारण Bihar तेज़ी से आगे की तरफ नहीं बढ़ रहा है, वो है यहाँ के भ्रष्टाचारी नेता, जो सिर्फ अपना घर भरते हैं, अपने लिए करते हैं और अपने राज्य के लिए कोई भी काम करना पसंद नहीं करते हैं। तो ये भी Bihar का पिछड़ा होने का एक कारण है।
Bihar के पिछड़े होने का चौथा कारण है यहाँ का जातिवाद और परिवारवाद। Bihar में अभी भी जो लोग, ज़्यादातर लोग अपने नेता का चुनाव जाति के आधार पर करते हैं। वो ये नहीं देखते हैं कि वो जिस नेता का चुनाव कर रहे हैं वो किस प्रकार का है, किस बैकग्राउंड का है, वो क्या करता है, नहीं, बस ये देखते हैं कि वो उनके जाति के हैं तो वो उनको वोट कराते हैं। साथ ही साथ जो ये परिवारवाद की बीमारी है जो कि पूरे देश में है, वैसे ही कुछ बीमारी हमारे Bihar में भी है, जहाँ पे नेता का बेटा ही नेता बनता है। इसलिए ज़रूरी है कि Bihar से इन सब चीज़ों को दूर करने की, साथ ही साथ Bihar में जब भी आप, Bihar के लोगों का ये काम है, ये दायित्व है कि वो Bihar में जब भी नेता चुने, धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर ना चुने, बल्कि ये देखें कि वो उनके लिए क्या काम कर सकते हैं और जिसके कारण Bihar पिछड़ा है, क्या वो उसको दूर करने की कोशिश करेंगे। इसी के साथ आज का ये जो वीडियो है मैं यहीं पे एंड करता हूँ। मिलूंगा कल फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए jai_hind, जय Bharat. घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।